Hello friends, free online chocolate making course में आप सभी का स्वागत है। आज हम आपके लिए इस वीडियो में CHOCOLATE को जल्दी और आसान तरीके से कैसे मेल्ट किया जाता है, CHOCOLATE मेल्ट करने की ट्रिक लेकर आए हैं। तीन अलग-अलग मेथड से हम CHOCOLATE को मेल्ट करना बताएंगे। आप इन तीनों में से कोई से भी एक मेथड से जिसमें आपको आसानी लगे उस मेथड से CHOCOLATE को मेल्ट कर सकते हैं। तो चलिए देर किस बात की है, तीनों मेथड से CHOCOLATE को मेल्ट करना शुरू करें। CHOCOLATE को डबल बॉयलर में मेल्ट करने के लिए आपको एक बड़ा बर्तन लेना है। पतीला आपका इतना बड़ा होना चाहिए कि दूसरा कटोरा पतीले के अंदर आसानी से रखा जा सके और निकाला जा सके। इस तरह से CHOCOLATE को मेल्ट करने के लिए आपको अपने पतीले में पानी डालना है। पानी आपका आधा पतीले से कम होना चाहिए। गैस को ऑन करना है। CHOCOLATE को मेल्ट करने के लिए पानी में एक बॉईल आने देना है। ये देखिए फ्रेंड, पानी में बॉईल आ गया है। पानी में उबाल आने के बाद कटोरे को रखना है। कटोरा आपका गीला नहीं होना चाहिए, सूखा होना चाहिए। CHOCOLATE को मेल्ट करने के लिए आपको छोटे-छोटे टुकड़ों में कटी हुई CHOCOLATE लेनी है। CHOCOLATE के छोटे-छोटे पीस करने से CHOCOLATE आसानी से मेल्ट हो जाती है। कटी हुई CHOCOLATE को कटोरे में डालना है। बाउल में CHOCOLATE को डालने के बाद गैस की फ्लेम लो कर देनी है। हाई फ्लेम रखने से किनारों पर आने वाली CHOCOLATE जलनी स्टार्ट हो जाती है, इसलिए गैस की फ्लेम को लो रखना है। दो से तीन मिनट में ही CHOCOLATE मेल्ट होना शुरू हो जाएगी। फ्रेंड, दो से तीन मिनट हो गए, CHOCOLATE ने मेल्ट होना शुरू कर दिया है। ये देखिए, CHOCOLATE पूरी तरीके से मेल्ट नहीं हुई है। CHOCOLATE के मेल्ट होने तक CHOCOLATE को लो फ्लेम पर बाउल में ही रखना है। एक एक दो दो मिनट के गैप में CHOCOLATE को स्पैचुला से चलाते रहना है। ये देखिए फ्रेंड, CHOCOLATE हमारी काफ़ी कुछ मेल्ट हो गई है। CHOCOLATE को टच करके देखना है फिंगर से कि CHOCOLATE गर्म है या ठंडी है। CHOCOLATE काफ़ी कुछ गर्म है। CHOCOLATE मेल्ट हो गई है, लेकिन इसमें स्मूथ टेक्सचर नहीं आया है। CHOCOLATE के गर्म हो जाने के बाद गैस को बंद कर देना है। CHOCOLATE वाले बाउल को पतीले में से बाहर निकालना है। CHOCOLATE के ठंडा होने से पहले गरम-गरम CHOCOLATE को स्पैचुला से लगातार चलाना है। स्पैचुला से लगातार चलाने से CHOCOLATE हमारी स्मूथ बनकर आएगी। CHOCOLATE को स्मूथ करने में आपको पाँच से दस मिनट लग सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड, CHOCOLATE को स्पैचुला से लगातार चलाने से CHOCOLATE हमारी स्मूथ बन गई है।
बस आपको इस बात का ध्यान रखना है कि चॉकलेट आपकी अच्छी कंपनी की होनी चाहिए। मैंने मोडे कंपनी की चॉकलेट ली है। MELT CHOCOLATE को एक बाउल में करना है। इस तरह से आपकी चॉकलेट मेल्ट होकर तैयार हो गई है। इस मेथड से आप अपनी वाइट, डार्क या मिल्क चॉकलेट कोई सी भी चॉकलेट को मेल्ट कर सकते हैं। फ्रेंड, अब हम दूसरे मेथड से चॉकलेट को मेल्ट करने जा रहे हैं। पहले मेथड में हमने डबल बॉयलर में चॉकलेट मेल्ट की थी, अब हम माइक्रोवेव में चॉकलेट को मेल्ट करेंगे। चॉकलेट को मेल्ट करने के लिए मैंने यहाँ पर वाइट चॉकलेट ली है। माइक्रोवेव में चॉकलेट को मेल्ट करने के लिए आपको माइक्रोवेव सेफ बाउल लेना है। माइक्रोवेव सेफ बाउल में चॉकलेट डालनी है। चॉकलेट आपकी छोटे छोटे पीसों में कटी हुई होनी चाहिए। चॉप्ड की हुई चॉकलेट को माइक्रोवेव सेफ बाउल में डालना है। चॉकलेट को मेल्ट करने के लिए माइक्रोवेव में टाइम सेट करना है। माइक्रोवेव में टाइम सेट करने के लिए अगर आपके यहाँ का मौसम गर्म है तो माइक्रोवेव में 30 सेकंड का टाइम सेट करें। अगर आपके यहाँ का मौसम ठंडा है तो माइक्रोवेव में 40 सेकंड का टाइम सेट करें। यहाँ का मौसम ठंडा है तो मैं अपने माइक्रोवेव में 40 सेकंड का टाइम सेट करूँगी। टाइम सेट करने के बाद चॉकलेट बाउल को माइक्रोवेव में रखना है। ये देखिए फ्रेंड, 40 सेकंड माइक्रोवेव में रखने के बाद चॉकलेट हमारी मेल्ट नहीं हुई है। माइक्रोवेव में फिर से 40 सेकंड का टाइम सेट करके चॉकलेट बाउल को माइक्रोवेव में रखना है। ये देखिए फ्रेंड, 40 सेकंड और रखने के बाद चॉकलेट हमारी हल्की हल्की मेल्ट होनी स्टार्ट हुई है। हमें फिर से 40 सेकंड का टाइम सेट करके चॉकलेट बाउल को माइक्रोवेव में रखना है। ये देखिए फ्रेंड, चॉकलेट को फिर से माइक्रोवेव में रखने के बाद हमारी चॉकलेट थोड़ी थोड़ी मेल्ट हो गई है। चॉकलेट हमारी अभी पूरी तरीके से मेल्ट नहीं हुई है। चॉकलेट बाउल को फिर से माइक्रोवेव में 30 या 40 सेकंड का टाइम सेट करके फिर से रखना है। माइक्रोवेव में एक साथ बहुत ज़्यादा टाइम सेट करके चॉकलेट को मेल्ट नहीं करना है। माइक्रोवेव में बहुत ज़्यादा टाइम सेट करके चॉकलेट को मेल्ट करने से चॉकलेट जल जाती है। ये देखिए फ्रेंड, इस बार हमारी चॉकलेट काफ़ी कुछ मेल्ट हो गई है। चॉकलेट में कोई कोई लम्प्स है। लम्प्स को ख़त्म करने से पहले चॉकलेट को चेक करना है कि चॉकलेट हमारी गर्म है या नहीं। चॉकलेट गर्म है। चॉकलेट के ठंडा होने से पहले चॉकलेट को स्पैचुला से लगातार चलाना है, जिससे चॉकलेट में स्मूथ टेक्सचर आ जाए। मौसम के अकॉर्डिंग चॉकलेट आपकी माइक्रोवेव में तीन से चार बार में या चार से पाँच बार में तीस या चालीस सेकंड का टाइम सेट करके रखने से चॉकलेट आपकी पूरी तरीके से मेल्ट हो जाएगी। ये देखिए फ्रेंड, स्पैचुला से लगातार चलाने से चॉकलेट हमारी स्मूथ बन गई है। चॉकलेट में जो लम्प्स थे वे भी ख़त्म हो गए हैं। इस तरह से आप अपने माइक्रोवेव में मिल्क, वाइट या डार्क चॉकलेट को मेल्ट कर सकते हैं।
अगर आपको अपनी चॉकलेट को जल्दी और आसान तरीके से मेल्ट करना है तो चॉकलेट आपकी अच्छी कंपनी की होनी चाहिए। यहाँ पर मैंने मोडे कंपनी की चॉकलेट ली है। आप मोडे कंपनी की या फिर टू एम कोका कंपनी की चॉकलेट ले सकते हैं। मोडे और टू एम कंपनी की चॉकलेट जल्दी और आसानी से मेल्ट हो जाती है। MELT chocolate स्मूथ बनी रहती है। फ्रेंड, अब हम तीसरे मेथड से चॉकलेट को मेल्ट करना बताएँगे। पहले मेथड में हमने डबल बॉयलर में चॉकलेट को मेल्ट किया था। दूसरे मेथड में हमने माइक्रोवेव में चॉकलेट को मेल्ट किया था। तीसरे मेथड में भी चॉकलेट को मेल्ट करने के लिए चॉकलेट आपके छोटे छोटे पीसों में कटी हुई होनी चाहिए। तीसरे मेथड में चॉकलेट को मेल्ट करने के लिए मैंने मिल्क चॉकलेट ली है। एक बाउल लेना है, चॉप्ड चॉकलेट को बाउल में डालना है। चॉकलेट को मेल्ट करने के लिए स्टीमर लेना है। अगर आपके पास स्टीमर है तो चॉकलेट स्टीमर में आसानी से मेल्ट हो जाती है। यह डबल बॉयलर वाला काम करती है। स्टीमर में चॉकलेट को मेल्ट करने के लिए स्टीमर के अंदर पानी डालना है। स्टीमर को ऑन करने के बाद चॉकलेट वाले बाउल को स्टीमर के अंदर रखना है। दो से तीन मिनट में ही स्टीमर में भी चॉकलेट मेल्ट होनी स्टार्ट हो जाएगी। ये देखिए फ्रेंड, दो से तीन मिनट में ही चॉकलेट मेल्ट होनी स्टार्ट हो गई है। स्टीमर में चॉकलेट को मेल्ट करते समय स्टीमर का पानी भी चेक करते रहना है कि पानी ख़त्म तो नहीं हो गया। स्टीमर में भी चॉकलेट आसानी से और जल्दी मेल्ट हो जाती है। ये देखिए फ्रेंड, चॉकलेट हमारी काफ़ी कुछ मेल्ट हो गई है स्टीमर में, पर चॉकलेट में स्मूथ टेक्सचर अभी नहीं आया है। चॉकलेट को चेक करना है कि चॉकलेट गर्म है या नहीं। चॉकलेट गर्म है। चॉकलेट बाउल को स्टीमर में से बाहर निकाल देना है और स्टीमर को बंद कर देना है। चॉकलेट के ठंडा होने से पहले चॉकलेट को स्पैचुला से पाँच से दस मिनट तक लगातार चलाते रहना है, जिससे चॉकलेट हमारी स्मूथ बन जाए। ये देखिए फ्रेंड, स्पैचुला से चॉकलेट को लगातार चलाने से चॉकलेट हमारी स्मूथ बन गई है। इस तरह से आप अपने स्टीमर से भी चॉकलेट को मेल्ट कर सकते हैं। मैं आपको फिर से एक बार याद दिला दूँ, चॉकलेट को जल्दी और आसानी से मेल्ट करने के लिए चॉकलेट आप अच्छी कंपनी की लें। अच्छी कंपनी की चॉकलेट लेने से चॉकलेट में फ्लेवर भी अच्छा आता है। इस मेथड से आप अपनी वाइट, डार्क या मिल्क चॉकलेट कोई सी भी चॉकलेट को मेल्ट कर सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड, तीनों मेथड से आपको चॉकलेट को मेल्ट करना बताया गया है।
तीनों मेथड में से कोई से भी एक मेथड से आप अपनी मिल्क, डार्क या वाइट चॉकलेट को जल्दी और आसान तरीके से मेल्ट कर सकते हैं। अगर आपको चॉकलेट मेल्ट करने की तीनों ट्रिक पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को भी दबाना ना भूलिएगा। बेल आइकन को दबाने से आपको हमारी आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन समय समय पर मिलता रहेगा। और कमेंट बॉक्स में भी ज़रूर लिखिएगा कि आपको चॉकलेट मेल्ट करने की तीनों ट्रिक कैसी लगी। चॉकलेट मेल्ट करने की इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हम आपके पास और भी नई नई रेसिपी आपके पास लाते रहेंगे। Bye bye.